जन्पद महुवा की चर्खारी और महुवा में भब्य हुआ निर्दली प्रत्यासी संजेश साहू का रोड़सू निर्दली प्रत्यासी संजेश साहू की रोड़सू में हजारों की चंसंक्या में जोटी लोगों की भीर संजे साहू के बड़े भाई पूर्वो मंत्री सिद्ध गोपाल साहू वा उनके पुत्र साके साहू मौजूद रहे महवा के रोड़ सोव है सुरेंदर साहू, जकत साहू, रिंकु साहू और सर्वजाती के लोगों की भीड देखने को मिरी और जर्खारी में निर्दली प्रत्यासी संजे साहू ने जनता से आरी पर बोट डालने की अपील के और भव्वे रोड़ सो निकाला गया आपको बता दें कि निर्दली प्रत्यासी संजे साहू ने आज 25 अप्रेल को जनपत महुपा चिले के चर्कारी तहसील में रोड़ सो किया जिसमें हचारों की जनसज्या में भीड दिखाई दी पूरे रोट सो में कई हजार लोग मौजूद थे जैसे ही जुलूस आगे बढ़ रहा था लोग भी जादा होते चले गए थे पूरी तरह से अच्छा हुआ रोट सो लोगों से घर घर जाकर आरी पर बोट डालने की अपील की संज्या साहू निर्दलिय प्रत्यासी में आपको बताते चले कि मखवा जिले में लोगों से मुदली प्रत्यासी संज्य साहू के लिए सिद्धोपल साहू पूरु मंत्री वाउन के पुत्र साहू वा महवा जिले के चर्खारी तहसिल के गौरहरी गाउं के पूरो प्रधान राम विशाल साहू वा साहू समाज के समाज सेवी ने घर गर जाकर बोट मांगे और कारेकरताओं में विक्रम सिंग डॉक्टर लच्मी रिंकू साहू बनत थू चाचा जितेंदी आदव ने भी जन संपक किया वहीं कई दिगज नीता रोट सो में दिखाई दिये आपको बताते चले कि मुन्ना साहू मौजूद रहे रोट सो में खुश दिखाई दिये रिंकू साहू ने बताया कि संज़ साहू एक साप सुत्री छबी के नीता है लोगसभा चुनाव की निर्दलिय प्रत्यासी संज़ साहू से लोगों को मिलने से उम्मीद जागी है चुनाव से पहले भी संज़ साहू के बड़े भाई पूर्वो मंतरी सिद्गोपाल साहू जी हमेशा लोगों की सेवा में खड़े देखे गए है चुनाव के बाद आप सोची अगर ऐसे प्रत्यासी जीते हैं तो सोचने वाली बात यह है कि पांस साल में जन्ता के सामने हमेशा दिखाई देंगे यह हम नहीं कह रहे हैं जन्ता की आवाज है इस पूरे रोट सो में प्रत्यासी संजे साहू के साथ बहुत तादापने लोगों की आवाज बुलन देखने को मिली जिसमें सरीफ वेग वा संधीव वा हजारों की संख्या में लोगों की फीड उडि जिससे रोडसो में साके साहु जोकी सिद्धिगोपाल साहु पूर मंतरी के पुत्र हैं और भी कई नेता मौचोत रहें हमीर पुर्राट से टाइम सेटी निउस के लिए योगे साहू की रिपोर्ट